हलो अट सब गाईस तो क्या हाल चाल है आपके मैं आगे हूँ एक बार फिर आपके लिए धमाकेदार टीटोरियल लेके गाईस वीडियो में वीडियो क्वाल्टी को इगनौर करना क्योंकि मेरे पास कैमरा नहीं है तो मैंने मौयल से ही सूट किया है और अभी मौसम भी कुछ ठीक नहीं है तो जो भी इस चैनल में नहीं है मैं उनको बताना चाहता हूँ से पहले मैं आपको इसके सुटिंग के बारे में कुछ बता देता हूं सो गाइस सीन कुछ ऐसा है कि एक बंदा बाइक से आता है और अपनी खड़ी करता है और फिर उतर के सामने चला जाता है और फिर दूसरा बंदा आता है और बाइक को केमरे के फ्रेम से बाहर ले जाता है फिर वो बंदा मॉयल के सामने आता है और अपने डब्बे में बाइक को भरने की एक्टिंग करता है गाइस सबसे पहले तो आपको अपने केमरे को ट्राइपोर्ड में फिक्स कर लेना है एंड गाइस, shooting शुरू करने से पहले आपको कुछ जगह पे mark कर लेना है, जहाँ पर आप बाइक खड़ी करोगे, वहाँ पर पहले से mark कर लेना है, और उसी जगह पर आपको आपनी बाइक खड़ी करनी है, एंड जैसी दूसरा बंदा आता है और बाइक वहाँ से हटा लेता तो बाइक हटाने के पहले ही आपके केमरावेंग को ये ध्यान रखना है कि बाइक कहां पे खड़ी थी इसके लिए आप अपने स्क्रीन में मारकर से मारक कर सकते हो बाइक हटने से पहले ताकि आपको ये पतर है कि बाइक कहां पे खड़ी थी जैसी बंदा सामने आता है वहाँ पर आपको एक मार्ग कर लेना है कि उसे उसी जगह पर खड़े हो कि बाइक को अपने डब्बे के अंदर कवर करना है इसके लिए केमरा में उसे इंस्रक्शन देगा कि वो कितना बॉक्स को आगे ले जाए जिससे बाइक कवर हो जाए आपको वीडियो को पाउस करना है और यह वाले अपसर पर आके इस वाले पॉइंट का एक्जेक्ट स्क्रीन सॉट ले लेना है फिर लेयर में जाना है और मीडिया में जाके जो हमने स्क्रीन सॉट लिया है उसे लेयर वाली टाइम लेन में एट कर लेना है और लेयर को सेलेक्ट करके स्क्रीन में कुछ ऐसे फिट कर लेना है और उसे वहाँ तक क्रॉप कर लेना है जहां तक हमारी बाइक है जैसी बंदा आगे आता है और बाइक को अपने डिबे में भरने ही वाला होता है तो उसका डिबा लेयर से क्रॉप बजाता है तो लेयर को सेलेक्ट करेंगे और ट्रिम कर लेंगे और बाकी बचे लेयर को क्रॉप करके वहां तक रख लेंगे जहां तक बाइक है गाइस अब layer को select करके उसकी opacity कम कर देंगे बस उतनी रखेंगे जितने में आपको वो दिख जाए एंड गाइस चैसी हमारा डिबा बाइक को cover करने ही वाला होता है ठीक उसके पहले आपको वीडियो को pause करने है और ये layer वाले option पर जाना है और ये handwriting वाला option ये brush वाले option पर जाना है और आपको वो color चूज करना है जो आपके वीडियो में ना हो ज्यादतर हम green color का यूज करते हैं बट green color में हमारी घास है तो हम यहाँ पर blue color यूज करेंगे गाइस अब आपको ये वाला brush चूज करना है और ये वाला shape चूज करना है rectangle वाला और बाइक के उपर कुछ ऐसे paint कर देना है ताकि बाइक पूरी की पूरी cover हो जाए blue color से गाइस अब जो हमने बाइक के उपर masking किया है उसको select करके उसकी opacity 50% कर देंगे और हम इसे वहां तक रखेंगे जहां तक ही हमारे bike को cover कर रही है बाकि extra part को हम trim करके delete कर देंगे तो guys ये blue mask वाले layer को आपको select करना है और ये pin वाले option पर जाना है और जैसे जैसे हमारा box bike को cover कर रहा है ठिक उसके साथ ही इस layer को slide करके pin करते जाना है guys जैसे जैसे वीडियो के साथ box आगे जा रही है ठिक उसके साथ ही blue mask वाले layer को आगे ले जाना है और पीन करते जाना है box के साथ ही guys ये इस editing का main part है आप इसे जित्ते ध्यान से करोगे ये editing उतनी अच्छी होगी guys mask को pin करने के बाद ये जो बाइक वाला layer है उसे select करके delete कर देना है और ये जो blue mask वाला layer है उसे select करके उसकी opacity 100% कर लेनी है और ये कुछ ऐसे दिखेगी guys इतना करने के बाद आपको ये share वाले option प्यारना है और इसका bit rate high करके इसे full HD में export कर लेना है guys जब तक export होता है मैं आपको कुछ बता देता हूँ guys मैंने एक second channel बनाया बक्चोद वी से सग्या तो उस पर जाके आप मेरे roast वीडियो का मज़ा लो और उसको support करो link आपको description में मिल जाएगा and guys आपको दुबारा से open करना है काइन मास्टर और new project लेना है solar issue 9 का and guys अब आपको layer वाले option पर जाना है और media में जाके जो वीडियो हमने अभी export किया है उसे layer वाले timeline में hit कर लेना है and layer को screen में कुछ ऐसे fit कर लेना है and guys layer को slide करके वहाँ पर आना है जहाँ पर हमने blue color में masking की थी और यहाँ के आपको यह chroma की वाला option enable कर देना है और यहाँ पर blue color select कर देना है जैसी आप khumaki वाला option enable करेंगे तो जितना भी part blue वाला था वो remove हो जाएगा और finally यह कुछ ऐसे दिखेगा तो बस यार आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते है किसी नए धमाकेदार tutorial के साथ तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला होगा तो प्लीस यार वीडियो को एक like कर देना और चैनल को subscribe कर देना हाँ एक और बात मैंने एक नए रोस्टिंग चैनल बनाया है बक्चूद भी से सग्ये तो यार जल्दी से उसमें जाकी वीडियो देखो और यह बताओ कि वीडियो कैसे बनी है लिंक आपको description में मिल जाएगी so guys उस वाले चैनल को भी subscribe करो मुझे उस चैनल में आपके support की बहुत ज़रत है please guys thank you guys